नमस्कार दोस्तो रादे रादे कैसे हो आप सबाई होप आप सब अच्छे होंगे सवस्त होंगे मस्त होंगे बहुँट बहुँट खुस होंगे वेलकम टु माइ नूँव वीडियो तो फ्रेंस आज मैं आप लोगों के लिए एक स्टोरी लेकर आई हूँ, मोटिवेशनल स्टोरी, अपना लक्सया कैसे पाए, तो चलिए शुरू करते हैं एक बार स्वामी जी अपने आसरम में एक छोटे पालतु कुत्ते के साथ टहल रहे थे तभी अचानक एक यूवक उनके आसरम में आया और उनके पैरों में जुग गया और कहने लगा स्वामी जी मैं अपनी जिंद्गी से बड़ा प्रेसान हूँ, मैं प्रती दिन पुरुशार्थ करता हूँ लेकिन आज तक मैं स्फलता प्राप्त नहीं कर पाया पता नहीं इस्वर ने मेरे भाग्य में क्या लिखा है जो इतना पड़ा लिखा होने के बावजूद भी मैं नाकाम्याब हूँ यूवक की प्रेसानी को विवेका नंद जी तुरंट समझ गए उन्होंने यूवक से कहा भाई थोड़ा मेरे इस कुट्टे को कहीं दूर तक सैर करा दो इसके बाद मैं तुमारे परशनों का उत्तर दूँगा उनकी इस बात पर यूवक को थोड़ा अजीव लगा लेकिन दो बारा उसने कोई परशन नहीं किया और कुट्टे को दोड़ाते हुए आगे निकल पड़ा बहुत देर तक कुट्टे को सैर कराने के बाद जब यूवक आशुरम में पहुचा तो उन्होंने देखा कि यूवक के चहरे पर अभी भी तेज है लेकिन मैं छोटा कुट्टा थकान से जोर जोर से हाप रहा था इस पर स्वामी जी ने पूछा क्यों भाई मेरा कुट्टा इतना कैसे थक गया तुम तो बड़े स्यांत दिख रहे हो क्या तुमें थकावट नहीं हुई यूवक बोला स्वामी जी मैं तो धीरे धीरे आराम से चल रहा था लेकिन यही बड़ा असांत था रास्ते में मिलने वाले सारे जानरों के आगे पीछे दोड रहा था इसलिए एक जैसी दूरी तै करने के बावजूज भी यह है इतना ठक गया तब विवेका नंजी ने कहा भाई तुमारे पर्षनों का उत्तर भी तो यही है तुमारा लक्षय तुमारे अगल बगल है वो तुमसे कहीं दूर थोड़ी है प्रन्तु तुम अपने लक्षय का पीछा छोड़ करके अन्य लोगों के आगे पिछे दोड़ते रहते हो और इस तरह तुम जिस चीज को पाना चाते हो उससे दूर चले जाते हो यूवक उत्तर से संतुष्ट हो गया और अपनी गलती को सुधारने में लग गया दोस्तो क्या आपको नहीं लगता आज हम भी इसी कहानी के कुट्टे के समान दूसरों को फोलो करने में लगे हुए है अगर आपका मित्र डोक्टर है तो आप भी वही बनना चाहते है भले ही उसमें आपकी कोई रूची हो या नहीं ऐसा करके हम अपनी परतिवा को खो बैठते हैं और जिल्दगी भर संगर्स करते रहते हैं इसलिए दोस्तों दूसरों को फोलो ना करें अपना लक्सया खुद बनाए और उसके पीछे पूरी लगन से लग जाए तो फ्रेंस ये थी मेरी एक मोटिवेशनल स्टोरी इससे हमें यही सीख मिलती है कि हम अपने लक्सया को कैसे पा सकते हैं हमें अपने आपको पहचानना है और अपने लक्सया को प्राप्त करना है तो फ्रेंस अगर मेरी ये छोटी सी मोटिवेशनल स्टोरी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल पर नहीं होताँ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई टेकर फ्रेंड्स जै माता दी